ThePrint के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और ताज़ा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।
Sushant Singh Rajput की आत्महत्या मसले पर शिवसेना के नेता संजय राउत ने एक लेख लिखा है samana में, और जिसमें उन्होंने कहा कि सुशांत सिंह राजपूत जो थे वो बेसिकली मुंबईकर थे, न कि बिहारी थे। जो पूरी प्रतिष्ठा, जो प्रॉस्पेरिटी थी वो मुंबई ने दिया, महाराष्ट्र ने उन्हें दिया, बिहार ने उन्हें कुछ भी नहीं दिया और उनका जो स्ट्रगल था, संघर्ष था, उस समय बिहार ने कोई योगदान नहीं दिया। सुशांत सिंह राजपूत एक बेहतरीन कलाकार थे और उनकी आत्महत्या को लेकर जिस तरह से राजनीतिक फुटबॉल जारी है, जिस तरह से इस पर राजनीति की जा रही है, और ख़ास करके महाराष्ट्र और बिहार जैसे दो राज्य, दोनों राज्यों को लगता है कि इस समय की जो पॉलिटिक्स है, कोरोना बाढ़ से जिस तरह की वहाँ की गवर्नेंस ठप पड़ी हुई है, उसमें सुशांत सिंह राजपूत के बहाने वो अपनी सारी राजनीति को चमकाना चाहते हैं, चाहे वो nitish kumar हों या फिर महाराष्ट्र की राजनेता जिसमें aaditya thackeray या uddhav thackeray का भी नाम लेना वाजिब होगा कि दोनों राजनेता जो हैं, दोनों मुख्यमंत्री कहीं ना कहीं इस सुशांत सिंह राजपूत के बहाने अपनी राजनीति को नए सिरे से, नए तरीके से, बिहार में इसे अस्मिता की लड़ाई एक तरह से करार दिया गया है, महाराष्ट्र में एक तरह से महाराष्ट्र और बीजेपी बिहार या फिर महाराष्ट्र और नॉर्थ इंडिया का जो कॉन्फ्लिक्ट रहा है, उसके बहाने कहीं ना कहीं उस राजनीति को, महाराष्ट्र की राजनीति को, मराठवाड़ा राजनीति को और पुख्ता किया जा रहा है। तो आज हम बात करेंगे Pure Politics में सुशांत सिंह राजपूत की क्या है पॉलिटिक्स और क्यों दोनों पार्टियां, दो स्टेट इस समय राजनीति कर रहे हैं। मैं हूं शंकर अनिमेश। तो सबसे पहले हम बात करते हैं जो संजय राउत की। संजय राउत ने जो samana में लेख लिखा है, जिसमें उन्होंने कई ऐसी बातें कही है, कई ऐसी बातें लिखी है जो एक राजनेता को नहीं लिखनी चाहिए आमतौर पे। उन्होंने जो लिखा, उन्होंने कहा कि सुशांत सिंह राजपूत की जो पूरी प्रॉस्पेरिटी थी, उनकी जो जर्नी थी, उसमें बिहार का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं था। वो एक तरह से सारी जो प्रॉस्पेरिटी उन्हें मिली, जो नाम मिला, जो शोहरत मिली, वो महाराष्ट्र में मिली है। तो इस मौके पर बिहार सरकार को, bihar police को इन्वेस्टिगेशन नहीं करना चाहिए। उन्होंने ये भी कहा कि जो कि व्यक्तिगत, किसी भी परिवार का व्यक्तिगत मसला है, लेकिन उस परिवार की सारी जो पारिवारिक मसले हैं उसको सड़क पर ला दिया गया। और संजय राउत ने कहा कि जो सुशांत सिंह राजपूत के पिता ने दूसरी शादी की थी, उससे कहीं ना कहीं सुशांत सिंह राजपूत परेशान थे और इसलिए उनके पिता के साथ उनके संबंध वैसे नहीं थे, उतने अच्छे नहीं थे। और आप ये पता कीजिए कि कितनी बार वो पटना जाते थे, अपने पिता से बात करते थे। मुझे लगता है कि इस तरह की बातें वैसे तो बहुत ही ओछी बातें हैं जो किसी भी राजनेता को नहीं करनी चाहिए, लेकिन वो यहीं तक नहीं रुके। उन्होंने कहा कि जो उनकी पुरानी जो पहली गर्लफ्रेंड थी अंकिता लोखंडे, उनके साथ जो ब्रेकअप हुआ था उसकी भी जाँच होनी चाहिए, वो भी इन्वेस्टिगेशन का मसला होना चाहिए। अब सवाल है कि महाराष्ट्र के जो राजनेता हैं, जो महाराष्ट्र की जो पॉलिटिक्स है, वहाँ पे क्यों पॉलिटिक्स हो रहा है, और फिर हम बात करेंगे बिहार पॉलिटिक्स की। तो सबसे पहले बात करते हैं महाराष्ट्र की राजनीति की। देखिए, इस केस में जो रोज़ नए खुलासे हो रहे हैं, जो रोज़ आ, पहले महाराष्ट्र की पुलिस इसकी इन्वेस्टिगेशन कर रही थी, अब ई डी के द्वारा छानबीन हो रही है, सी बी आई को इन्वेस्टिगेशन दे दिया गया है। तो रोज़ जो नए खुलासे हो रहे हैं उसमें एक ये भी तथ्य आया है कि उनका जो I P address था उसको कई बार चेंज किया गया उनकी आत्महत्या के बाद, और उससे पहले भी वो I P address change हुआ था। I P address क्यों चेंज हुआ था, और ख़ास करके जो आ, शिवसेना के नेता जिस तरह की भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं, जिस तरह से इस मसले को या कहें कि भटकाने की कोशिश कर रहे हैं इन्वेस्टिगेशन से, और उसमें तमाम तरह के सवाल उठ रहे हैं कि क्या aaditya thackeray, जो कि एक तरह से वहाँ की जो फिल्म इंडस्ट्री के जो बड़े चेहरे हैं उनके साथ घुलते मिलते हैं, क्या aaditya thackeray किसी को बचाने की कोशिश कर रहे हैं, क्या इन्वेस्टिगेशन में दबाव डाला जा रहा है, क्या जिस तरह की आ, sanjay raut एक तरह की राजनीतिक भाषा का इस्तेमाल कर रहे हैं कि ये सिर्फ महाराष्ट्र ने उन्हें प्रॉस्पेरिटी दी, नाम और शोहरत दी, तो क्या जो एक पहले हमने देखा था कि किस तरह से नॉर्थ इंडिया और महाराष्ट्र के बीच में जो एक खाई थी और किस तरह से नॉर्थ इंडिया के जो लोग थे उनके साथ में खास करके मुंबई में जो वहाँ के ऑटो वाले हैं, रिक्शा वाले हैं, उनको प्रताड़ित किया गया था। तो क्या शिवसेना उस तरह की पॉलिटिक्स कर रही है, या फिर शिवसेना को लगता है कि इस समय जो ध्यान भटाने के लिए, जो कोरोना और तमाम ऐसे संकट हैं उससे ध्यान भटाने के लिए वो अपनी राजनीति को कॉन्सोलिडेट कर रही है। लेकिन सिर्फ पॉलिटिक्स महाराष्ट्र में नहीं हो रही है, पॉलिटिक्स का एक बड़ा चंक बिहार में इस समय हो रहा है, क्योंकि आप देखिए कि ये एक ऐसा मसला है जिसपे कि across the party line Bihar की सारी राजनीतिक दल वैसे किसी मसले पर एकजुट नहीं है। अगर कोरोना की बात करें तो तेजस्वी यादव लगातार nitish kumar पर अटैक करते रहे हैं, खुद चिराग पासवान है, उन्होंने भी मुख्यमंत्री पर हमला बोला है। लेकिन सुशांत सिंह राजपूत एक एक ऐसा केस है जिसमें बिहार की सारी राजनीतिक पार्टियां एकजुट है और एकजुटता के साथ वो जिसको कहते हैं यूनाइटेड है, और वो कह रही हैं कि इसकी सी बी आई इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए और महाराष्ट्र की पुलिस किस तरह से इस केस को दबाने की कोशिश कर रही है। वैसे साफ तौर से जाहिर है कि बिहार में चुनाव होना है विधानसभा का, और इसलिए सारी राजनीतिक पार्टियों को लगता है कि जो राजपूत राजपूत वोट बैंक का जो चंक है वो सुशांत सिंह राजपूत के बहाने वो उसको कहीं ना कहीं अपने पाले में कर सकती है। लेकिन सिर्फ राजपूत वोट बैंक का मसला नहीं है, मसला है एक बड़ा वोट बैंक या फिर जो एक बिहारी अस्मिता, एक बिहारी जो प्राइड, यानी कि जिस इस समय सुशांत सिंह राजपूत कहीं ना कहीं बिहारी अस्मिता, बिहारी प्राइड के सिंबल बन चुके हैं और बिहार की राज सारी राजनीतिक पार्टियां उस बिहारी प्राइड को भुनाने की कोशिश कर रही है कि किस तरह से बिहार का एक लड़का बाहर नौकरी करने जाता है, अपना करियर बनाता है, शोहरत कमाता है, लेकिन उसके साथ क्या हुआ, किस तरह की दर्दनाक घटना हुई कि जिसके कारण उसे आत्महत्या करना पड़ता है।
तो कहीं ना कहीं सुशांत सिंह राजपूत उसके सिंबल बन चुके हैं। और बिहार की जो ज़्यादातर राजनीतिक पार्टियां हैं जिसमें J D U, R J D, L J P, वो सारी पार्टियां शामिल हैं, उनको लगता है कि इस बिहारी प्राइड के नाम पर कोरोना के संकट के समय जो मिस गवर्नेंस हुआ, जो माइग्रेंट लेबर पे जो एक तरह से बिहार की सरकार ने बहुत अच्छा काम नहीं किया, उसको इस बिहारी प्राइड के ज़रिए धो डाला जाए और कहीं ना कहीं इस प्राइड के साथ जुड़कर एक बड़े नैरेटिव पे काम किया जाए, जो जहां पे कास्ट लाइन ब्लर कर जाती है, कास्ट लाइन ख़त्म हो जाती है और जनता जो है उस प्राइड के नाम पर वोट दे। तो एक तरह की बिहार की चुनावी पॉलिटिक्स सुशांत सिंह राजपूत से कनेक्ट है, महाराष्ट्र की पॉलिटिक्स भी, जिसमें कि शिव शिवसेना को लगता है कि एक तरफ बीजेपी इस मसले के ज़रिए कहीं ना कहीं जो अब तक एफर्ट करती रही है uddhav thackeray सरकार को गिराने की, उसमें कामयाब नहीं हो पाई है, तो इसके ज़रिए uddhav thackeray को घेरा जाए, इस प्रोब के ज़रिए घेरा जाए, और जिसमें कि लगातार aaditya thackeray पर सवाल उठाए रहे जा रहे हैं, लगातार uddhav thackeray पर सवाल उठाए उठाए जा रहे हैं। तो कुल मिलाकर इस प्रोब के ज़रिए शिवसेना और जो कांग्रेस और एन सी पी की सरकार है उसके अर्थमेटिक पे भी केंद्र की नज़र है। तो कुल मिलाकर दोनों राज्यों की पॉलिटिक्स सुशांत सिंह राजपूत के बहाने इस समय की जा रही है। शंकर अनिमेश, ThePrint. लेकिन हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना आप ना भूलें।